नमस्कार, मैं दीपक शर्मा Bal-krishna Educational Academy से। आज हम स्वर संधि के अंतर्गत उसके चौथे भेद यण संधि के बारे में बात करेंगे। तो आइए जानते हैं क्या कहती है यण संधि। यण संधि कहती है कि यदि ई, ई, उ, ऊ और री के बाद भिन्न स्वर आए तो ई और ई य में, उ और उ व में, री र में परिवर्तित हो जाता है। तो एक सिंपल सी अगर परिभाषा कहें तो यण संधि जो है वो य र ल व में परिवर्तित हो जाती है। आगे बात करते हैं कि किस तरीके से ये परिवर्तन हो रहा है। तो ई प्लस अ बराबर य, तो कैसे ये हो रहा है? यदि प्लस अपि बराबर यद्यपि। यदि जो पहला शब्द है उसका अंतिम वर्ण दी, उसका जो उच्चारण आ रहा है ई प्लस दूसरा शब्द जो है अपि, उसका पहला अक्षर अ, तो ये दोनों मिलकर ई और अ मिलकर य हो जा रहा है। तो यदि धन अपि बराबर यद्यपि। इसी तरीके से दूसरे एग्जाम्पल को देखें तो ई प्लस आ बराबर या, तो किस तरीके से ये हो रहा है? इति प्लस आदि बराबर इत्यादि। आगे बात करें ई प्लस उ बराबर यू हो जा रहा है, तो किस तरीके से इसमें परिवर्तन आया? ऊपरी प्लस उक्त, तो ऊपरी जो पहला शब्द हमारे पास में है उसका अंतिम वर्ण री, तो उच्चारण इसका ई हो रहा है, प्लस दूसरा शब्द उक्त है तो उसका पहला वर्ण उक्त उ, तो ई प्लस उ बराबर यू हो जा रहा है। तो ये इनका जो परिवर्तन होगा ऊपरी प्लस उक्त का, तो ये हो गया उपर्युक्त। इसी तरीके से ई प्लस उ, तो ये यू में परिवर्तित हो जाता है और किस तरीके से होता है? नी प्लस ऊन बराबर न्यून। और आगे बात करें ई प्लस ए, तो ये ये हो जाता है, तो किस तरीके से परिवर्तन हो रहा है? प्रति धन एक बराबर प्रत्येक। यण संधि में ही अगले पॉइंट पर हम जब बात करें तो ई प्लस अ ये य हो जाता है और किस तरीके से होता है? नदी प्लस अर्पण बराबर नद्यर्पण। इसी तरीके से ई प्लस आ बराबर या हो जाता है, तो ये परिवर्तन होता है देवी प्लस आलय बराबर देव्यालय। इसी तरीके से ई प्लस उ बराबर यू हो जाता है और ये परिवर्तन होता है नदी धन ऊर्मी बराबर नद्यूर्मी। यण संधि के अंतर्गत अगली जब हम बात करते हैं तो उ प्लस अ बराबर व, तो किस तरीके से हो रहा है? सु प्लस अच्छ बराबर स्वच्छ। सु तो उच्चारण इसका उ आ रहा है और प्लस अच्छ दूसरा जो शब्द है उसका पहला वर्ण है अ, तो उ प्लस अ बराबर व हो जा रहा है, तो सु प्लस अच्छ बराबर स्वच्छ। इसी तरीके से उ प्लस आ बराबर वा हो जाता है और किस तरीके से ये परिवर्तन होता है? सु धन आगत बराबर स्वागत।
उ प्लस ई बराबर वी हो जाता है और अनु प्लस इति बराबर अन्विति, ये इसका परिवर्तन होगा। और इसी तरीके से उ प्लस ए बराबर वे, तो ये हो जाएगा अनु प्लस एषण बराबर अन्वेषण। आगे बात करें यण संधि में, री प्लस अ बराबर र हो जाता है और किस तरीके से होता है, पितृ प्लस अनुमति बराबर पितृनुमति, और इसी तरीके से री प्लस आ बराबर रा हो जाता है, तो पितृ प्लस आज्ञा बराबर पित्राज्ञा और मातृ प्लस आज्ञा बराबर मात्राज्ञा। इसी तरीके से री प्लस ई बराबर री हो जाता है, तो मातृ प्लस इच्छा बराबर मातृच्छा, पितृ प्लस इच्छा बराबर पितृच्छा। धन्यवाद। ये जानकारियाँ आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया को अवश्य अंकित कीजिएगा। नमस्कार।